So hey guys, welcome to my channel और आज मैं आप से बात करने वाला हूँ wireless capability के बारे में अगर आपका wireless capability आफ हो गया है disabled हो गया है तो कोई बात नहीं है हो सकता है कि आप से गलती से disabled हो गया हूँ बर दोस्तो इसमें डरने के बात बिल्कुल भी नहीं है आप उसको easily enable कर सकते हैं बहुत ही छोड़ा सा मैंताद जिससे आपने वाइलिस के लोटी को दुबारा से चालूंप कर सकते हैं तो इस video में में आपको पताने वाहाई आँ तीन ही वारे में wireless capability कैसे आप इनेवल कर सकते हैं दोस्तों इसी topic में मैंने दो वीडियो अपने चैनल में बना रखिये अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप अपने मेरे description में जाकर उनकी लिंक मैं आपको दे दूँगा वासे इसको देख सकते हैं और निचे ऊपर जो काट है उसमें भी आपको यह शोग हो जाएगा दोस्तों बात करते हैं कि जिन लोगों के लिए यह capability वाला वीडियो मेथड काम नहीं किया था उन लोगों के लिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं specially दोस्तों कई सारे लोग हैं जिनके लिए मैथड बहुत अच्छा काम हुआ था को आए कमेंट वगरा आ रहे थे कि मेरे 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 लैप्टोप में काम बिल्कुल भी नहीं कर रहा है नहीं कर रहा है तो इसलिए मैंने सुचा कि क्यों एक वीडियो बनाए जाए ताकि आप यह सभी लोगों के लिए काम करें इसके अंदर मैंने तीम में इसलिए बता सब्सक्राइब करने के बाद वहां पर ट्रॉबल्शूटिंग प्रॉबल्लम के उपर जो फट मैं थड़ है वह ट्रॉबल्शूट तो आपका जो वाइफ है डिसेबल हो गया उसके राइट साइड में जाए नीची के तरब जो आइकन शो रहा है वाइफ है का उसके उपर क् राइट्ट क्लिक करने के बाद वहां पर सोगा एक हैएक डितक्प्रॉबल्म ट्रॉबल्शूट प्रॉबल्म का अकर नीची सेटिंग व में वाइफ है वी निच्वी ते स्ट उसको डिटोबिटोगा और एक हो सकता है तो वह यूप नहीं हूता है तोबम आपको वो option देगा कि इस पर क्लिक करो और अपने problem को sort out कर लो solve कर लो manually अगर इससे भी अगर इससे भी आपका क्रम नहीं होता है अपका problem sort out नहीं होता है तो second method में आपका कर जो कर मैं विल्कुल sort out हो जाएगा problem विल्कुल sort out हो जाएगा तो बरते हैं second method के उपर तो second method जो आता है वो है कीवाइंड अपने laptop के कीवाइंड को यूज करकर भी अपने problem को सौट आउट कर सकते हैं तो कीवाइंड में क्या आता है आपका FN plus F3 यहीं फर्स्ट कीवाइंड है जो कि मेरे भी लैपको का कीमाइंड यहीं है मैंने पिसली वीडियो में अपने यहीं डाल रखा है और F4 करके भी डाल रहा है वर बस वह पहली बहुत पहली वीडियो में है दोस्तों FN plus F3 से आपका है जो क्लिक करोगे इसको थोड़ा से व्हाइस फिर आपका वह सॉट-आट होजाएगा इस लिए अपने वाइफ को रिपेर कर सकते हैं इस Metoda और अगर आपके यह दोनों वैसाइड का मैं करते तो अपने ड्राइवर में तो क्या करना परेगा जो भी आपका सेंट नंबर है लाप्टॉप का या किम आपसे related जो आपके drivers होंगे उसको install कीजिए उसको आपे download करके install कीजिए जैसे ही आप इसको install करेंगे वो configure आपका software ले लेगा हो सकता है कि reset option मांगे आपके laptop के अंतर तो reset कर दीजेगा जैसे ही आपको reset करेंगे आपने laptop को वैसे ही आपका wireless capability enable हो जाएगा अगर इन method आप यह सारे method जो मैं आपको बताईए method आपके laptop में काम नहीं करते हैं आपके computer में काम नहीं करते हैं तो मुझे comment में बताईए मैं आपके लिए कुछ नया method लेकर आँगा आपके wireless capability को on करने के लिए तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आई हो तो please इस वीडियो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और आइकन को दबाएए हमारे टेकनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए झालब झालब प्राइब देखने के लिए खिए वीडियो चैनल झालब आइकन के लिए का आपके लिए करने के लिएप आपके लिए